नमस्कार दोस्तों, pakistan अक्सर कहता रहता है कि उसके सॉइल पर किसी भी प्रकार का टेरर एक्टिविटी देखने को नहीं मिलता है, मतलब कि वो उसको अलाउ नहीं करता है। लेकिन यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स रिवील किए गए हैं, सामने आए हैं pakistan सरकार के, जिसमें पाया गया है कि कई सारी जो महिलाएं हैं pakistan के अंदर वो रेडिकलाइज्ड हो आ रही हैं। क्योंकि अभी तक ज्यादातर हम यही सुनते थे कि यहां पर जो पुरुष हैं वो रेडिकलाइज्ड होकर ज्वाइन कर लेते हैं अलग अलग टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन। लेकिन यहां पर अभी के लिए जो खबर आई है, 24 पाकिस्तानी वुमेन को जेल में रखा हुआ है Afghanistan में, क्योंकि वो यहां पर जो आईएस खुरासान है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, इसको शॉर्ट में कहा जाता है आईएसकेपी, ठीक है। तो इसके अंदर इसके और तालिबान के बीच में क्या डिफरेंस है, बहुत सारे लिंक हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन आप इस तरह के कई सारे आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे जहां पर क्लियरली बोला गया है कि कई सारी जो महिलाएं हैं वो इस समय Afghanistan जेल के अंदर बंद हैं। तो इसके पूरे ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट को जानने की कोशिश करेंगे, काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। एग्जैक्टली हुआ क्या है सबसे पहले हम ये देख लेते हैं। देखिए, pakistan सरकार का कुछ इंटरनल डॉक्यूमेंट जो है वो मीडिया के हाथ में आ गया है, जिसमें यहां पर बताया गया कि 24 Pakistani women have been imprisoned with their children. करीब ये 24 जो पाकिस्तानी महिलाएं हैं उनके साथ 46 चिल्ड्रन और भी हैं जिनको यहां पर जेल के अंदर रखा गया है, बिकॉज क्योंकि उनका लिंक जो है वो आईएस खुरासान के साथ बताया गया। इस्लामिक स्टेट आपने सुना होगा ना, जो आईसिस सुना होगा, जो सीरिया और इराक में ज्यादातर फैला हुआ था, उसका एक तरह का ऑफशूट है आप कह सकते हो, सब ग्रुप है आईएस खुरासान, जिसका प्रेजेंस ज्यादातर आपको Afghanistan में देखने को मिलेगा। तो यहां पर यह पाया गया कि जो पाकिस्तानी महिलाएं हैं वो यहां पर खुरासान के साथ जाकर मिल गई थी और इसकी वजह से जो Afghanistan की इंटेलिजेंस एजेंसी है जिसका नाम है एनडीएस, उन्होंने यहां पर इनको गिरफ्तार कर लिया और जेल के अंदर उनको रखा हुआ है। अब ये इंटरनल डॉक्यूमेंट है क्या बेसिकली, उसको थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए, Afghanistan के अंदर जो pakistan का मिशन है, मतलब कि जो एम्बेसीज होती है ना उन्हीं को कहते हैं, तो pakistan की जो एम्बेसी Afghanistan के अंदर है उन्होंने pakistan के फॉरेन मिनिस्टर को एक चिट्ठी लिखी और यही चिट्ठी जो है वो मीडिया के पास आ गई। तो इस चिट्ठी के अंदर यह बताया गया कि किस प्रकार से जो पाकिस्तानी महिलाएं हैं Afghanistan के अलग-अलग जेलों के अंदर बंद है। इनफैक्ट इसमें यह बताया गया कि पिछले महीने की बात है, जो पाकिस्तानी ऑफिशियल्स हैं उन्होंने यहां पर ऑफिशियल विजिट किया था। कहां पर? काबुल के अंदर ये एक प्रिजन है, पुल ए चर, चरखी प्रिजन। यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं, ये जैसा कि आप देख पाओगे Afghanistan का मैप है, यहां पर कई सारे बॉर्डर शेयर करते हैं, ईरान है, तुर्कमेनिस्तान है, नॉर्दर्न साइड में आप देखोगे तो उज्बेकिस्तान, तजिकिस्तान, और यहां पर भारत और pakistan के साथ बॉर्डर शेयर करता है। तो यहां पर अगर आप देखिए नीचे इस तरह का चरखी जैसा शेप आपको दिख रहा होगा, ये काबुल के अंदर है, इसकी जो कैपिटल है का, काबुल, वहां पर यह प्रिजन है जिसको कहा जाता है पुल ए चरखी प्रिजन। तो यहीं पर काफी सारी महिलाएं बंद हैं और भी कई सारे जेल हैं Afghanistan में जहां पर यह महिलाएं बंद हैं, ऐसा बताया जा रहा है।
और ये जो भी डॉक्यूमेंट है वो आपका साउथ एशिया प्रेस रिपोर्ट में सामने आ गया और उसके अंदर जो महिलाओं के नाम हैं, एड्रेस हैं और जो भी उनसे इंटरव्यू वगैरह किया गया था वो सारी चीजें यहां पर दिख गई। इसी की वजह से ये सारा रिपोर्ट सामने आ गया है। अब देखिए इसका सिग्निफिकेंस क्या है। सिग्निफिकेंस इसलिए है दोस्तों क्योंकि अभी तक पाकिस्तानी सरकार जो है हमेशा से क्लेम करती रही है कि उसका इस्लामिक स्टेट का जो ग्रुप है वो pakistan के अंदर उसका कोई प्रेजेंस नहीं है, कोई भी एक्टिविटी नहीं है। They do not allow people to cross over into Afghanistan. मतलब कि यहां पर pakistan सरकार ये कहती है कि आप देख सकते हो ना, काफी बड़ा बॉर्डर शेयर करता है यहां पर pakistan और Afghanistan का। तो pakistan सरकार का कहना है कि हमारे कोई भी सिटीजन्स Afghanistan के अंदर नहीं जाते हैं, क्रॉस ओवर नहीं करते हैं। लेकिन ये क्योंकि इंटरनल डॉक्यूमेंट सामने आ गया है जिसकी वजह से यहां पर pakistan के ऊपर अब प्रश्न चिन्ह खड़े हो रहे हैं कि यहां पर तो क्लियरली आप खुद ही कह रहे हो अपने डॉक्यूमेंट के अंदर कि किस प्रकार से जो महिलाएं हैं वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के साथ जाकर मिल गई थी। और ये काफी समय से चलता रहा है, कई वर्षों से चलता रहा है, women in Pakistan been radicalised, और वो कई वो जो pakistan है उसको छोड़कर Afghanistan के अंदर चले जाते हैं। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि IS Khorasan है क्या? अब इसको पूरा एनालिसिस करते हैं। देखिए ISKP कहा जाता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ईरान के अंदर पहले प्रोविंस हुआ करता था नॉर्थ साइड में, यहां पर इसको कहते थे नॉर्थ खुरासान, यहीं से यह नाम निकलकर सामने आता है IS Khorasan. लेकिन याद रखिएगा इसका प्रेजेंस आपको ईरान में उतना नहीं देखने को मिलेगा। बेसिकली इसका जो प्रेजेंस है ये पूरा जो सेंट्रल एशिया आप देख रहे हो यहां पर ना, और ज्यादातर Afghanistan के अंदर और उसके बाद जो pakistan है वहीं पर इसका प्रेजेंस है। और कुछ हद तक बताया जाता है कि इसका लिंक भारत के अंदर भी कुछ रेडिकलाइज जो यूथ हैं उनके पास आ जाते हैं, बांग्लादेश के अंदर भी, मतलब ज्यादातर ये कोशिश करते हैं ये जो पूरा रीजन हो गया ना प्लस साउथ एशिया, वहां पर अपने आप को फैलाया जाए। और 2015 में पहली बार इसकी विजिबिलिटी देखी गई थी। 2015 में यहां पर ये धीरे-धीरे स्टार्ट हुए थे और आगे चलकर ये काफी हद तक फैल गए हैं पूरे Afghanistan में आप कह सकते हो। और अक्सर आप सुनते होंगे ना काबुल के अंदर कुछ अटैक्स हुए, पिछले साल भी कई सारे अटैक्स हुए थे, यूनिवर्सिटी में अटैक हुआ था, उसका इल्जाम इन्हीं के ऊपर बेसिकली आता है। और ये जो ग्रुप है इसमें बताया जाता है इसके जो मेंबर्स हैं वो इंसर्जेंट ग्रुप बताए जाते हैं। पहले के जो मेंबर्स ग्रुप हैं अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस के, Afghanistan के अंदर जो थे, pakistan के अंदर थे, वो सभी इसके अंदर आकर जो है वो मिल गए हैं। और स्पेशली इसका उत्पन्न इसलिए होता है क्योंकि जो इस्लामिक स्टेट हुआ करता था इराक और सीरिया में, आज तक अब तो क्या है कि काफी हद तक ये खत्म ही हो चुके हैं, लेकिन 2015-16 आते आते इनके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर आ गया था। इसकी वजह से इसके कई सारे जो कोर मेंबर्स हैं वो क्या किए, Afghanistan के अंदर चले गए। क्योंकि आपको पता होगा कि इराक सीरिया अलग-अलग जो, जो ग्रुप्स हैं वो यहां पर फाइट कर रहे थे इस्लामिक स्टेट के साथ, तो उनको लगा कि हमारे लिए जो सेफ ग्राउंड होगा वो Afghanistan हो जाएगा, क्योंकि Afghanistan ऑलरेडी कमजोर है, वहां पर तालिबान हो गया, जो Afghanistan की सरकार वैसे ही पावरफुल नहीं है। तो इन्होंने क्या किया कि अपना एक ऑफशूट निकाल दिया और Afghanistan के अंदर इसको पूरा फैला दिया, जिसको बोला गया इस्लामिक स्टेट खुरासान। और वहां से ये लोग क्या करते हैं, कई सारे प्रोपेगेंडा वीडियोस निकालते हैं Afghanistan से। यहां पर ब्लैक फ्लैग वगैरह आपने देखा होगा, कुछ वीडियोस वगैरह निकाले जाते हैं जिसमें एक पर्सन है ब्लैक फ्लैग जो है वो लेकर खड़ा रहता है और कुछ कुछ उसमें लिखा रहता है, और इसके साथ वो आह्वान करते हैं, मतलब मुस्लिम जो यूथ हैं अराउंड द वर्ल्ड और स्पेशली साउथ एशिया के अंदर, उनको ये लोग बोलते हैं कि आओ हमारे साथ ज्वाइन कर लो और ये आपके लिए भी बेहतर होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं, क्योंकि इनका प्रेजेंस ज्यादातर Afghanistan में है, तो जाहिर सी बात है Afghanistan के अंदर तो ऑलरेडी तालिबान का मौजूदगी है, तो तालिबान को क्या ये पसंद आएगा? बिल्कुल भी नहीं पसंद आएगा। तो तालिबान की मोनोपोली जा रही थी ये इस ऑर्गेनाइजेशन की वजह से, आईएसकेपी की वजह से, जिसकी वजह से यहां पर दोनों के बीच में कई सारे फाइटिंग आपको देखने को मिलेगी। और इनके अंदर मेन डिफरेंस यह है कि जो तालिबान है वो नेशनलिस्ट मिलिटेंट है, मतलब कि वो नेशनलिज्म को देखता है, Afghanistan के तौर पर उसको देखता है। लेकिन ये जो इस्लामिक स्टेट है वो कोई नेशनल बाउंड्री नहीं देखते हैं, वो तो क्या चाहते हैं, विश्व के अंदर ग्लोबल इस्लामिक कैलिफेट बने, उनका ग्लोबली एक प्रेजेंस हो, ऐसा वो चाहते हैं। लेकिन तालिबान का प्रेजेंस ज्यादातर जो Afghanistan है उसी के अंदर सीमित है। और इसी की वजह से तालिबान ने कई बार फाइट करने की कोशिश की है इस्लामिक स्टेट खुरासान के साथ, और यूएस ने भी कई सारे टारगेट्स किए हैं इस्लामिक स्टेट के ऊपर। मैं आपको, अगर आपको ध्यान हो, 2017 अप्रैल के महीने में डोनाल्ड ट्रंप ने ऑर्डर किया था कि ये जो इस्लामिक स्टेट है खुरासान, उनके ऊपर सबसे मोस्ट पावरफुल जो नॉन न्यूक्लियर बम होता है, मतलब कि आप यूं समझो कि न्यूक्लियर बम के अलावा जो सबसे पावरफुल बम है, कन्वेंशनल बम है, मदर ऑफ ऑल बम्स इसको कहा जाता है, ये आपका इस्लामिक स्टेट के केव्स में गिरा दिया गया था, जिसमें कई सारे जो इस्लामिक स्टेट के मेंबर्स हैं वो मारे गए थे ईस्टर्न Afghanistan के अंदर, ऐसा यहां पर बताया जाता है। और इनफैक्ट दो हज़ार बीस में भी तालिबान और यूएस के बीच में डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो है जो भी यहां पर एग्रीमेंट हुआ था यूएस तालिबान का, उसमें भी यहां पर क्लियरली लिखा था, तालिबान ने कहा था कि हम किसी और ग्रुप को अलाउ नहीं करेंगे, चाहे अलकायदा हो, आईएस ऑपरेटिव हो अफगान सॉइल के अंदर, उसको हम यहां पर अलाउ नहीं करेंगे। पर उसके बावजूद भी आप देख सकते हो कि यूएस ने भी यहां पर हमला करने की कोशिश की, तालिबान भी हमला कर रहा है इनके ऊपर, लेकिन इनको ऐसा कोई बहुत फर्क नहीं पड़ा है। इनका जो एक्सपेंशन है वो भी आज भी जारी है, ऐसा ही देखने को मिलता है। और अभी के लिए अगर एक और डिफरेंस मैं आपको बताता हूं, इससे आपको और भी चीजें क्लियर हो जाएंगी। तालिबान अगर आप देखोगे ना तो वो ज्यादातर अब वॉर करता है पुलिस के ऊपर और जो सिक्योरिटी ऑफिशियल्स हैं उनके ऊपर, वो सिविलियंस पर उतना हमला नहीं करते हैं। पहले हुआ करता था नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद से, जब से इनका उत्पन्न हुआ था तालिबान का। लेकिन ये जो इस्लामिक स्टेट खुरासान है, ये Afghanistan की जो पब्लिक है उसके ऊपर अटैक करते हैं। तो ये मेन आपको दोनों में डिफरेंस जो है वो देखने को मिलेगा। अब प्रॉब्लम क्या है, देखो प्रेजेंट में प्रॉब्लम अगर आप देखोगे तो सितंबर 11 आपको पता ही है, यूएस जो है उन्होंने डेडलाइन दे दिया है कि वो Afghanistan से विड्रॉ करने वाले हैं। तो इसकी वजह से यहां पर क्या हो रहा है कि इन लोगों को अपॉर्चुनिटी दिख गई है। ये जो इस्लामिक स्टेट खुरासान है, तालिबान है, वो ज्यादा से ज्यादा एरियाज को कैप्चर करना चाहते हैं। और कई सारे एक्सपर्ट्स के द्वारा वार्निंग दी गई है कि नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद जिस प्रकार से यहां पर Afghanistan के अंदर तालिबान बढ़ा था और कई सारे पाकिस्तानी जो हैं वो ज्वाइन कर गए थे Afghanistan के अंदर इस तालिबान को, वैसा ही सिचुएशन अब हो सकता है। और इसी की वजह से यहां पर कई सारे वीडियोस वगैरह सामने आए हैं, जो मौलाना वगैरह होते हैं Afghanistan के अंदर, क्लेरिक जो हैं वो यहां पर सपोर्ट कर रहे हैं इस पूरे तालिबान को सोशल मीडिया के अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर, और लोगों को आह्वान कर रहे हैं, लोगों को कह रहे हैं, इंटाइज कर रहे हैं कि आप जाओ तालिबान को जाकर ज्वाइन कर लो। और मैं बता दूं कि ऑलरेडी यहां पर आधे जो ट्रूप्स हैं उन, उसका विड्रॉल किया जा चुका है Afghanistan से। तो लगातार वार्निंग भी दी जा रही है यूएस को कि अगर आप इस तरह से विड्रॉ कर लोगे तो एक बहुत बड़ा इंस्टेबिलिटी यहां पर हो सकता है। ऑल्दो भारत ने भी यहां पर तालिबान के साथ बात करना, बातचीत करना स्टार्ट कर दिया है, लेट्स सी कि उसका परिणाम क्या होता है। लेकिन आखिरी में जाने से पहले ये जो वुमेन गिरफ्तार की हुई हैं उनका क्या होगा? देखिए, उनका जो भी प्रिजन का टर्म था ऐसा बताया जाता है ज्यादातर एक साल के आसपास का था, कुछ उनको ऑलरेडी खत्म हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी उनको अभी भी जेल में रखा हुआ है। जैसे कि एक जो लेडी थी उसका सेंटेंस पूरा हो गया था लेकिन उसको छोड़ भी दिया गया, लेकिन तुरंत उसको वापस से गिरफ्तार कर लिया गया था। तो इस तरह की अभी सिचुएशन देखने को मिल रही है। अब इन वुमेन का क्या होगा, क्या छोड़ा जाएगा, वापस भेजा जाएगा, वो तो समय बताएगा। बट इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत सारे लिंक जो है, कई सारी चीजें आपको जानने को मिलेंगी, I am very sure. जाने से पहले मैं आपके लिए एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं। मुगल एम्परर के बारे में आपको बताना है कि जो काफी अच्छा वीणा प्लेयर था, ठीक है, क्या आप बता सकते हो अलग अलग जो मुगल एम्परर्स थे उनमें से कौन सबसे अच्छा वीणा बना, बजाता था, जाना जाता है? इसका जो राइट आंसर है दोस्तों आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका राइट आंसर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, अलग अलग सोशल मीडियाज पर जुड़ना चाहते हैं तो आ सकते हैं टेलीग्राम, बाकी चैनल्स पर। और अगर आपको इकोनॉमी पढ़ना है, किसी भी exam की प्रिपरेशन करनी है तो डेफिनेटली आप हमारे वेबसाइट विजिट करिए, ऐप को डाउनलोड करिए। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.